आप लोग देखते होंगे जब भी चुनाव होता है, लोकसभा हो फिर चाहे विधानसभा हो, इनकी बात होती है तो परिसीमन आयोग चर्चा में आ जाता है। और जब भी आप देखते होंगे कि विधानसभा लोकसभा सीटों में अनुसूचित अनुसूचित जनजाति के आरक्षण की बात होती है, तब भी आपका परिसीमन आयोग क्या होता है, चर्चा में आ जाता है। चलिए तो इसके बारे में एक सामान्य जानकारी हम लोग देख लेते हैं, क्योंकि इससे क्वेश्चंस आपके हमेशा पूछे जाते हैं। हाल ही में आपने देखा होगा कि जम्मू कश्मीर से 370 हटाई गई और आपने देखा होगा कि लद्दाख और जम्मू कश्मीर दो भागों में बट गया, तब भी आपने देखा है कि परिसीमन आयोग चर्चा में आ चुका था। हाल में क्यों में क्यों चर्चा में है? तो इसमें देखेंगे हाल ही में एक गैर सरकारी संस्था है प्रणब मुखर्जी फाउंडेशन, इसने अगले परिसीमन के लिए कुछ सुझाव दिए हैं अपनी तरफ से। परिसीमन से तात्पर्य किसी राज्य में विधानसभा और लोकसभा चुनाव के लिए निर्वाचन क्षेत्र की सीमाओं का निर्धारण करना है कि कितने जनसंख्या पर कितनी सीटें होनी चाहिए। एक आप समझिए कि लोकसभा में एक सीट है तो कितनी जनसंख्या के लिए एक सीट निर्धारित की जानी चाहिए, इसी की बात कर रहा हूं मैं। सुझाव की इसमें बात करें कि क्या-क्या सुझाव इसने कहा है, तो अगले परिसीमन में निम्नलिखित प्रक्रिया होनी चाहिए। कौन-कौन सी प्रक्रिया है? राज्यों की सीमा निर्धारित करने के लिए वर्ष 2031 की जनगणना के अनुसार एक परिसीमन आयोग का गठन किया जाना चाहिए और जनसंख्या के आधार पर राज्यों के पुनर्गठन की सिफारिश की जानी चाहिए। परिसीमन आयोग की सिफारिशों को प्रभावी बनाने के लिए राज्यों को छोटे राज्यों में विभाजित कर एक राज्य पुनर्गठन अधिनियम लाया जाना चाहिए। अगर वर्तमान परिदृश्य की बात करें कि वर्तमान में क्या प्रक्रिया चल रही है, तो आप देखेंगे दो हज़ार सन 2002 में संविधान के चौरासीवें संविधान संशोधन ने 2026 के बाद होने वाली पहली जनगणना तक लोकसभा और राज्य विधानसभा क्षेत्रों के परिसीमन पर रोक लगा दी है। आप समझिए कि अभी आप लोग किस जनगणना का उपयोग करते हैं, 1971 वाली का। लेकिन 2002 में जो आपका संविधान में चौरासीवें संविधान संशोधन हुआ था, इसमें कह दिया गया कि 2026 के बाद जो जनगणना होगी उसके आधार पर एक तरह से लोकसभा, राज्यसभा, रोज लोकसभा और राज्य विधानसभा क्षेत्रों के परिसीमन पर रोक लगा दी। उसके बाद ही ये प्रक्रिया शुरू होगी। माफ करिए, राज्यसभा इसलिए बोल रहा हूँ कि राज्यसभा तो आप जानते हैं कि राज्यसभा की जो सदस्य होते हैं उन वो विधानसभा के सदस्यों द्वारा ही चुने जाते हैं। ठीक है, वर्तमान सीमाओं सीमाएं वर्ष 2001 की जनगणना के आधार पर निर्धारित की गई हैं और लोकसभा और राज्य विधानसभा सीटों की संख्या वर्ष 1971 की जनगणना के आधार पर ही स्थिर है। अभी भी आप देखेंगे 1971 की जनगणना का उपयोग करते हुए सीटों का बंटवारा किया गया है। पिछले जन पिछली जनगणना के अनुसार जनसंख्या 50 करोड़ थी।
अब आपको समझ में आया कि यानी कि पिछली जनगणना के अनुसार जो आपने अभी यूज कर रहे हैं उसमें हमारी जनसंख्या 50 करोड़ थी, जो 50 वर्षों में 130 करोड़ हो गई है, जिससे देश में राजनीतिक प्रतिनिधित्व में भारी विषमता देखने को मिली है। इसका मतलब आप लोग समझे कि 1971 में जो आपकी 50 करोड़ जनसंख्या थी उसी के आधार पर आप लोगों ने सीटें बंटवा रखी हुई हैं और उसी का उपयोग अभी भी कर रहे हैं। वही है कि किसी समस्या उस समय कौन सी समस्या थी उसी के हिसाब से आप लोग समझ लीजिए कि उस समय कोई बीमारी थी, उसका इलाज भी उस समय वही आप लोग कर रहे थे, और इस समय कोई दूसरी बीमारी आई है तो उसका भी इलाज आप उसी तरह से कर रहे हैं। आप समझिए कि 130 करोड़ के करीब आपकी जनसंख्या पहुंच चुकी है और आप ख्याल किस जनसंख्या का रख रहे हैं, 50 जो करोड़ जनसंख्या थी उसी के आधार पर सभी व्यवस्थाएं बनाए हुए हैं। तो ये कई बार सवाल में आ जाता है कि या तो आप समझिए कि वर्तमान जनसंख्या को देखते हुए हमें निर्धारित करना चाहिए। अगर हम बात करें परिसीमन, परिसीमन आयोग की, तो परिसीमन आयोग को भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है और यह भारतीय निर्वाचन आयोग के सहयोग से काम करता है। एक बात और याद रखिए, परिसीमन आयोग को आप लोग सीमा आयोग के नाम से भी जानते हैं। ये भी कई बार क्वेश्चंस बन जाता है, वनडे एग्जाम में भी पूछ लेता है। तो परिसीमन आयोग का दूसरा नाम क्या है, सीमा आयोग। प्रत्येक जनगणना के बाद भारत की संसद द्वारा संविधान के अनुच्छेद यानी कि आर्टिकल 82 यानी कि 82 के तहत एक परिसीमन अधिनियम लागू किया जाता है। इससे पहले आपको बता दूं कि कितने बार अभी तक परिसीमन आयोग का गठन हो चुका है, तो उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ तिहत्तर और सन 2002 में। सन 2002 का जो कुलदीप सिंह की अध्यक्षता में बनाया गया था, ठीक है, याद रखिए। अगर हम बात करें परिदेश, परिसीमन के उद्देश्य की कि इसका आखिर किस उद्देश्य के साथ गठन किया जाता है, तो परिसीमन का उद्देश्य समय के साथ जनसंख्या में हुए बदलाव के बाद भी सभी नागरिकों के लिए समान प्रतिनिधित्व को सुनिश्चित करना, कि समय समय पर जो जनसंख्या बदल रही है उस सब का ख्याल रखते हुए उनमें समान प्रतिनिधि यानी कि सबका समान प्रतिनिधित्व हो, ये बात सुनिश्चित करना है। जनसंख्या के आधार पर निर्वाचन क्षेत्रों का उचित विभाजन करना ताकि प्रत्येक वर्ग के नागरिकों को प्रतिनिधित्व का समान अवसर प्रदान किया जा सके। आप समझिए कि एक लोकसभा क्षेत्र में, संसदीय क्षेत्र में आप सोचिए कि पहले दस हज़ार जनसंख्या थी, इतना होता तो नहीं है लेकिन फिर भी मान लीजिए आप लोग दस हज़ार जनसंख्या थी। अब आप समझिए पचास साल में वहाँ हो गई है कितना, दस लाख, कितना, दस लाख। तो आप समझिए कि इसके लिए जो प्रतिनिधित्व कर रहा था दस हज़ार के लिए, वही दस लाख का कर रहा है। तो इनका कहना है कि दस लाख के हिसाब से व्यवस्थाएं होनी चाहिए और दस लाख का समान प्रतिनिधित्व होना चाहिए। समझ रहे हैं आप लोग? तो यही बात की जा रही है।
इसमें कहा जा रहा है कि अनुसूचित वर्ग के लोगों के हितों की रक्षा के लिए आरक्षित सीटों का निर्धारण भी परिसीमन की प्रक्रिया के तहत ही किया जाता है। अनुसूचित वर्ग के जो भी है, अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, इनके लिए जो भी सीटों की आरक्षित होती है यही करता है। कई राज्यों में आप देखते भी हैं, ठीक है। अगर हम परिसीमन आयोग की संरचना की बात करें तो परिसीमन आयोग की अध्यक्षता उच्चतम न्यायालय की एक अवकाश प्राप्त न्यायाधीश द्वारा की जाती है। और इसके अतिरिक्त देखेंगे इस आयोग में निम्नलिखित सदस्य शामिल होते हैं। मुख्य निर्वाचन आयुक्त या फिर मुख्य निर्वाचन आयुक्त द्वारा नामित कोई निर्वाचन आयुक्त इसमें शामिल होता है। और आप देखेंगे संबंधित राज्यों के निर्वाचन आयुक्त में सदस्यों में शामिल होते हैं। सहयोगी सदस्यों की बात करें अगर हम लोग तो आयोग परिसीमन प्रक्रिया के क्रियान्वयन के लिए प्रत्येक राज्य से, यानी कि हर राज्य से आपके दस सदस्यों की नियुक्ति की जाती है, जिसमें आप देखेंगे पांच लोकसभा सदस्य होते हैं और पांच संबंधित राज्य की विधानसभा के सदस्य होते हैं। सहयोगी सदस्यों को लोकसभा स्पीकर और संबंधित राज्यों के विधानसभा स्पीकर द्वारा नामित किया जाता है, ठीक है। लोकसभा अध्यक्ष की बात कर रहा हूँ, लोकसभा विधानसभा अध्यक्ष की बात कर रहा हूँ यहाँ। इसके अतिरिक्त देखेंगे परिसीमन आयोग आवश्यकता पड़ने पर निम्नलिखित अधिकारियों को अधिकारियों को बुला सकता है। कौन कौन इसमें शामिल हैं? भारत का महापंजीकरण एवं जनगणना आयुक्त को बुला सकता है, भारत का महासर्वेक्षक को भी बुला सकता है, केंद्र तथा राज्य सरकार से कोई अन्य न्याय अधिकारी भी आ सकता है, भौगोलिक सूचना प्रणाली का कोई विशेषज्ञ भी इसमें आ सकता है, या फिर कोई अन्य व्यक्ति जिसकी विशेषज्ञता या जानकारी से परिसीमन की प्रक्रियाओं में सहायता प्राप्त हो सके, इन्हें भी समय समय पर बुलाते रहते हैं, ठीक है। अगर हम बात करें परिसीमन आयोग के कार्यों की कि इसके कार्य क्या हैं आखिर, सबसे महत्वपूर्ण तो यही होता है संसदीय निर्वाचन क्षेत्रों का परिसीमन। परिसीमन आयोग लोकसभा सदस्यों के चुनाव के लिए चुनावी क्षेत्रों की सीमा को निर्धारित करने का काम करता है और परिसीमन की प्रक्रिया में इस बात का ध्यान दिया रखा जाता है कि राज्य में लोकसभा सीटों की संख्या और राज्य की जनसंख्या का अनुपात पूरे देश में सभी राज्यों के लिए समान हो। यहाँ आप लोगों को बताना है कि आपके यहाँ लोकसभा सीटें कितनी है, आप अपने अपने राज्यों की बताइए और सबसे ज़्यादा किस राज्य में है, और आप टोटल भी लिख दीजिए नीचे, ठीक है। फिर आप देखें कि विधानसभा निर्वाचन क्षेत्रों का परिसीमन, तो विधानसभा चुनाव के लिए निर्वाचन क्षेत्रों की सीमा का निर्धारण करना परिसीमन आयोग द्वारा किया जाता है। आपको समझ में आ गया होगा कि आपका जम्मू कश्मीर की बात क्यों की जा रही थी। जम्मू कश्मीर में आप समझिए कि विधानसभा है और लद्दाख में विधानसभा नहीं होगी, ठीक है, ये याद रखना है आपको। विधानसभा निर्वाचन क्षेत्रों के परिसीमन के दौरान इस बात का भी ध्यान रखा जाता है कि राज्यों के सभी चुनावी क्षेत्रों में विधानसभा सीटों की संख्या और क्षेत्र की जनसंख्या का अनुपात समान रहे, और इसके साथ ही यह भी सुनिश्चित किया जाता है कि एक विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र सामान्यतः एक से अधिक जिलों में विस्तारित ना हो, इसका भी विशेष ध्यान रखा जाता है। अनुसूचित जातियों और जनजातियों की बात करें तो इनकी सीटों के आरक्षण की भी व्यवस्था की जाती है इसके द्वारा।
परिसीमन आयोग द्वारा परिसीमन आयोग अधिनियम सन 2002 की धारा 9(1 के तहत निर्वाचन क्षेत्रों में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति समुदाय के लोगों की संख्या के आधार पर आरक्षित सीटों का निर्धारण भी किया जाता है। ठीक है, तो इसके तीन काम ये विशेष तौर पर आपको याद रखना है, क्योंकि कई बार आपका लिखित परीक्षा में भी आ जाता है और हो सकता है कि आप देखते होंगे MPPSC में आप देखते हैं कि छोटे-छोटे क्वेश्चंस आते हैं, उनमें भी आपका इस तरह के कार्य पूछ ले आपसे। ठीक है, तो इन्हें भी आप लोग याद रखिए। तो यही कहानी है आपकी परिसीमन आयोग की। और अभी तक चार बार आपका गठन हो चुका है इसका, उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ तिहत्तर और सन दो हज़ार दो में। ठीक है, और इसे दूसरा नाम इसका सीमा आयोग है, क्योंकि ये भी कई बार आ जाता है।